ओम शांति। 18 जनवरी का स्मृति दिवस हम सभी को ब्रह्मा बाबा की यादें दिलाता है। गहन और महान तपस्या करके वे सर्वश्रेष्ठ आत्मा संपूर्णता को प्राप्त हुए थे इस दिन। हमें उन्हें फॉलो करना है, क्योंकि हम उनके बच्चे हैं। बाप के संस्कार बच्चों में होने ही चाहिए, होते ही हैं। उन्होंने अशरीरीपन की गहन तपस्या की, करते करते निराकारी स्थिति में पहुँच गए। सभी के लिए अपनी भावनाओं को पूरी तरह शुद्ध कर लिया था। सब मेरे बच्चे हैं, कोई ग्लानि करे वे भी तो बच्चे हैं, कोई लड़ने लगे बाबा से वे भी तो बच्चे हैं। निंदा, स्तुति, मान अपमान, हार जीत, सुख दुख सब में समान हो गए थे। उन्होंने जो कुछ इस संसार को दिया, बीज डाल दिए। कोई कह सकता है उस समय तो बाबा के बच्चे बहुत थोड़े थे, लेकिन बीज डाल दिए। दस से सौ में पहुँचे वो बीज, सौ से हजारों में और हजारों से लाखों में, और अब लाखों से पहुँचेंगे करोड़ों में। तो संसार को बहुत कुछ देने वाले प्रजापिता ब्रह्मा, जिनके तन में स्वयं भगवान ने प्रवेश कर इस धरा पर ज्ञान की गंगा बहाई, आज हम उनको याद कर रहे हैं। उनकी ही तरह हम भी अव्यक्त होने का अभ्यास करें। सारा दिन ही आज जो मौन रख सके मौन रखेंगे, जो बहुत कम बोले वो भी बहुत अच्छा है, लेकिन बहुत सुंदर अभ्यास करें। अकेला मौन पर्याप्त नहीं होता। मौन रखकर हम क्या-क्या अभ्यास कर रहे हैं इसका बहुत महत्व होता है। तो अशरीरीपन, मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, स्वराज्य अधिकारी हूँ, राज ऋषि हूँ, इस धरा का श्रृंगार हूँ। इन श्रेष्ठ संकल्पों में रहते हुए आज हम बाबा से वरदान प्राप्त करेंगे, क्योंकि आज के दिन भोलानाथ परम सदगुरु वरदानी रूप से विशेष रूप से बैठते हैं ऊपर। वे हमारे परम सदगुरु भी हैं और हमारी जीवन नैया के खिवैया भी। सारे बोझ उनको अर्पित कर देंगे।
स्नेह, सहयोग और शक्तियाँ देने को तत्पर रहते हैं। आज विशेष शक्तियाँ देंगे। कोई कमज़ोरी आपको अपनी मिटानी हो, वो बाबा के समक्ष रख देना सवेरे ही। ये ले लो तो आपको फील होगा बाबा आपको करंट दे रहे हैं। वरदान जो भी आपको चाहिए, सवेरे से ही लेंगे, शाम को भी वही लेंगे। तीन वरदान कोई भी निश्चित कर लेंगे, जैसे परिवार निर्विघ्न रहे, कदम कदम पर सफलता प्राप्त हो, हम माया जीत बन जाएँ, सदा सुखी रहें, हमारे संकल्पों में बहुत बल रहे, हम सुखदाई बन जाएँ, हम दूसरों के मास्टर दुखहर्ता बन जाएँ। कुछ भी चुन लेना दो तीन। ऐसे और भी वरदान हैं। फरिश्ता भव का, श्रेष्ठ योगी बनने का वरदान मिलेंगे। तो आज सारा दिन बाप दादा का आह्वान करना, बड़ा मज़ा आ जाए। हर घंटे में बाप दादा का आह्वान कर लें, फील करें दोनों आ गए, दृष्टि दे रहे हैं। कुछ महावाक्य सुना दिया एक दो, सिर पे हाथ रख दिया। दूसरी बार आह्वान कर लें ज्ञान सूर्य शिव बाबा का, आ जाओ। आँखों के सम्मुख आ गए, कभी सिर के ऊपर आ गए, किरणें पड़ रही हैं। हर घंटे में ये दोनों प्रैक्टिस बहुत इजी है। एक मिनट में दोनों कर लें, दो मिनट में कर लें। सारा दिन ऐसा करने से महान स्थिति में बीतेगा, परमानंद की अनुभूति होगी। आह्वान करें और बाबा जो कुछ शाम को मुरली में हमें करने के लिए कहे उसको दृढ़तापूर्वक करेंगे तो हम बहुत आगे निकल जाएँगे। आप चाहे कितने भी लास्ट आए हैं, फास्ट चले जाएँगे। तो हमारी इस दिन पर सभी के लिए शुभभावनाएँ हैं और ये कामना है कि सभी बाप समान बनकर इस धरातल पर स्पिरिचुअल रिवॉल्यूशन क्रिएट करने में, यानी रूहानी क्रांति पैदा करने में अहम भूमिका निभाएँ। ओम शांति।